नमस्कार, मैं डिम्पल चोमाल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है पल्स 24 न्यूज पर। चलिए नजर डालते हैं आज की कुछ बड़ी खबर पर।
दिनांक 11 जनवरी 2024 को उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी जिशान कमर की अध्यक्षता में समाहरणालय सभाकक्ष जिला समाज कल्याण विभाग का समीक्षात्मक बैठक आयोजित किया गया। समाज कल्याण विभाग अंतर्गत संचालित मुख्यमंत्री कन्यादान योजना, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, सावित्री बाई फुले किशोरी समृद्धि योजना, आंगनबाड़ी केंद्रों का आधारभूत संरचना सहित अन्य क्रियान्वित कार्यों, योजनाओं की प्रगति की समीक्षा की गई। बैठक में संबंधित पदाधिकारी को निर्देश देते हुए उपायुक्त जिशान कमर ने कहा, विभाग द्वारा जितनी भी योजनाएँ चलाई जा रही है। बैठक के दौरान उपायुक्त ने मुख्यमंत्री कन्यादान योजना की प्रगति की समीक्षा की गई। चालू वित्तीय वर्ष के कुल तीन सौ छियासठ के विरुद्ध दो सौ छिहत्तर आवेदन स्वीकृत किए गए हैं। उपलब्धि पचहत्तर प्रतिशत है। उपायुक्त ने शत प्रतिशत लक्ष्य की प्राप्ति एवं योग्य लाभुकों को लाभ देने का निर्देश दिया। प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना में पहले बच्चे पर 5806 एवं दूसरे पर 3330 के विरुद्ध मात्र 31.88 प्रतिशत उपलब्धि रहने पर नाराजगी जताई गई। सभी सीडीपीओ एवं संबंधित को जल्द से जल्द लक्ष्य के प्राप्ति को लेकर आवश्यक कार्रवाई सुनिश्चित करने का निर्देश दिया। सावित्री बाई फुले किशोरी समृद्धि योजना विभाग द्वारा प्राप्त लक्ष्य पैंतीस हजार के विरुद्ध सत्ताईस हजार पाँच सौ सैंतालीस लाभुकों के आवेदन स्वीकृत किए जा चुके हैं। उपायुक्त ने लक्ष्य की प्राप्ति को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश दिया। बैठक में जिला समाज कल्याण पदाधिकारी, गोड्डा, सभी सीडीपीओ, महिला पर्यवेक्षक एवं समाज कल्याण विभाग के कर्मीगण मौजूद थे।
ऐसी ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए पल्स 24 न्यूज के साथ। धन्यवाद।